हेलो स्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आपका एडू फ्यूचर चैनल पे हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्लास नाइन का जो टॉपिक आपका पीछे बहने पर है था रिस्ट एंड मोशन और रिस्ट एंड मोशन में मैंने आपको डिस्टेंस और कर रहे हैं आप देख रहे होंगे यहां पर जो डेटा दिया हुआ है वहां पर मैंने टाइम दिया है एक बॉड़ी एड है और एक बॉड़ी बी है तो यह बॉड़ी का जो डिस्टेंस कवरिंग है वो दिया हुआ है अब देखो अगर आप यह बॉड़ी को देखो अगर पहला टाइम जो मैं दीख रहा हूँ, वो क्या है, 9.30 a.m. उसके बाद क्या हो गया, 9.45 a.m., 9.45 a.m. या 9.40 a.m. देख रहा है, फृर 15 मिनट का डिफरेंसेज हैज 15 मिनट में जो बॉडडी ये है उसका जो डिस्टेंस कवरिंग है वो देखिए क्या है 930 एम में वह 10 मीटर पे था 945 एम में वह 20 मीटर पे आ गया इसका मतलब उसने 10 मीटर डिस्टेंस कवर किया है वह तसानी से समझ में आ रहा होगा आपको उसके बाद फिर वह 10 से में फिर वो थर्टी मीटर पे गया मतलब फिर वो दस मीटर इस्टेंस कभर किया फिर वो 10 15 में 40 मीटर पे गया फिर वो 10 मीटर का इस्टेंस कभर कर रहा मतलब every in every 15 million in the gap of every 15 minutes body a covers 10 meter distances it means what it means an object covers equal distance in equal interval of time equal distance equal interval of time में cover किया जा रहा है तो ऐसे condition को हम लोग बोलेंगे uniform motion यही है क्या uniform motion अगर मैं इसका example दूँ तो बहुत अच्छा example है कि अगर कोई body freely move करता है earth के towards freely falling body जो होगा न वो क्या होता है uniform motion का काफी अच्छा example है तो हमने क्या समझा है यहां पर कि एक moving body जब equal distance cover करता है equal time interval में तो ऐसे condition को हम लोग क्या बोलेंगे uniform motion बोलेंगे जब कि जब मैं बात कर रहा हूं body का तो भी body के बाड़े में हम क्या data देख रहे हैं अब देखिए 930 एम में 930 एम में वो 12 मीटर पर था 945 एम में वो कितने मीटर पर आ गया 19 मीटर पर आ मतलब वो distance cover कितना किया 7 मीटर फिर वो अगले 15 मीट में देख रहे हैं 19 मीटर से 23 मीटर में आ गया मतलब कितना हो गया तो यह हो गया दोनों के बीच का अगर हम distance निकाले तो कितना हो जाएगा 4 मीटर अगर अगले 15 मीट में मैं देख रहा हूं तो यह distance cover कितना हो जाएगा तो 23 से 35 में आ गया, इसका मतलब क्या हो गया? ये 12 मीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो ये डिस्टेंस कवर जो आप देख रहे हो, ये इक्वल तो नहीं है, तो भी जो बॉडी हमारा है, वो आप देख रहे हो, every 15 मिनट में भी जो बॉडी कवर कर रहा है, दिस्टेंस वो सेम तो नहीं है, कभी वो 7 метr कर रा है तो कभी 4 meter कर रा है तो कभी वो 12 meter कर रा है, इसका मतलब equal time में जो distance cover किया जा रहा है भी body के दुरा वो क्या है, अण इक्वल है है ना, तो देखिए when an object cover और unequal distance in equal interval of time, तो ऐसे condition को हम लोग क्या बोलेंगे, ये है non uniform motion, ये हमारा कैसा motion है, non uniform motion, जनरल एक्जामपल है इसका, जैसे हम लोग मानली जोगिंग कर रहे हैं, या फिर मानलो कोई insect एक जगह से दूसरे जगह जा रहा है, जनरली क्या होता है, कि मानलो एक ball जो होता है, वो जब heat किया जाता है, तो उसका जो distance covering होता है, ये un equal होता है, इसका time interval कोई fix नहीं होता, तो ऐसे condition को हम लोग क्या बोलेंगे, non uniform motion, तो uniform motion के बारे में आपको ध्यान रखना है, when equal distance covering equal interval of time, चाहे वो time interval कितना छोटा भी क्यों ना हो, अगर वो time interval one second का हो, nanosecond का हो, इससे कोई नहीं पड़ता है, हम लोग उसको uniform motion का नाम देंगे, और जब unequal distance cover किया जाता है, equal interval of time में, तो ऐसे condition को हम लोग बोलेंगे, non uniform motion, ओके, तो इस concept को समझने के बाद देखिए, हमारा next concept आ गया, speed and velocity का, जब हम लोगोंने distance और displacement जान लिया था, तो हम लोग को अब ये भी जान जरूरी है कि speed क्या होता और velocity क्या होता है, अब देखो speed को मैंने क्या बताया है, distance traveled by object in per unit time, मतलब अगर हम लोग speed को कहेंगे, तो हम लोग क्या बोलेंगे, distance by time, यही बोलेंगे, या फिर speed को अगर हम लोग represent करते हैं, भी से तो भी is equal to क्या हो जाएगा, s by t, यही है, और इ SI unit क्या हो जाएगा, इसका SI unit क्या हो जाएगा, तो distance का SI unit क्या होता है, length है, length का SI unit क्या होता, meter, तो meter और time का SI unit क्या होता, second, तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, meter per second, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकता है, meter second inverse one, तो यह हमारा क्या हुआ, speed, जबकि velocity को हम लोग देख टाइम है, displacement आपको याद होगा इसका direction होता है, जबकि speed में distance का direction नहीं होता है, तो displacement पर unit time कहने का मतलब क्या हो गया, कि अगर ये velocity है, तो velocity बराबर s by t होगा, लेकिन ये s हम लोग किसके लिए use कर रहे हैं, ये s हम लोग use कर रहे हैं, displacement के लिए, ये किसके लिए use हो रहा है, displacement के लिए, और displacement क्या होता है, distance with direction, है ना displacement को हम लोग ऐसे भी तो कहा सकते हैं, अगर माल लो कोई object जो है, वो straight path में travel कर रहा है, माल लो इस straight path का नाम हमने AB दे दिया, और AB का distance जो है, वो अगर हम लोग माल लेते हैं 10 meter, तो अगर कोई body इस direction में जा रहा है, तो इसका distance और displacement ए distance और displacement दोनों तो 10 meter ही होगा, बट displacement पर हम लोग क्या देंगे, displacement पर हम लोग देंगे कि भाई इसका direction है, तो हम लिखेंगे A to B, यह important बात है, लेकिन जब हमको distance बताना है, तो सीधे सीधे हम क्या बोलेंगे 10 meter, तो velocity क्या होता है, displacement per unit time, अब चुकिए velocity जो मेरा है ना वो actually मे vector quantity होता है, और vector quantity को मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा, इसके लिए हम लोग इसके ओपर क्या लगाते है, arrow लगा देंगे, इससे पहचान में आ जाएगा, कि यह और भी और इस भी में देखी अंतर है, यह भी किसके लिए use किया जा रहा है, तो speed के लिए, जबकि यह भी किस के लिए use किया जा रहा है, तो velocity के लिए, जबकि वेलो सिटी का वेलो जो होगा, वो क्या हो सकता है, यह positive भी हो सकता है, यह negative भी हो सकता है, यह 0 भी हो सकता है, वेलोसिटी 0 भी हो सकता, माल लो एक object यहां से यहां गया, §c a से b में गया और b से फिर बापस a में आ गया, तो इसकी velocity 0 हो जाएगी न, क्यों 0 हो जाएगी? क्योंकि displacement ही 0 हो जाएगा हमारा, तो ऐसे condition में यह velocity यह हो सकता है, 0 हो सकता है, जबकि speed जो होगा वो 0 नहीं होगा जबकि distance 0 नहीं होगा तो speed भी 0 नहीं होगा क्योंकि A से B जाने में B से A आने में फिर बापस उसको कुछ तो कुछ समय लगेगा ना तो उसके हिसाब से फिर जो length होगा वो तो double हो जाएगा इसका तो ऐसे condition में यह सब बाते आपको दियान में रखनी है अगर आपको differences पूछा जाए तो यह सब आप लिख सकते हो कि speed जो होता है उसमें direction नहीं होता है velocity में direction होता है speed जो होता है वो हमेशा positive होता है जबकि velocity 0 हो सकता है माइनस हो सकता है और negative भी हो सकता है speed जो होता है वो क्या होता है scalar quantity होता है जबकि velocity जो होता है वो क्या होता है vector quantity होता है जबकि दोनों का इसका भी SI unit वही होगा जो speed का SI unit होगा वो क्या होगा meter second inverse one ये बात धियान में रखनी है आपको अब देखिए इसी चीज को फिर आगे हम लोग बढ़ा रहे हैं वो हमारा क्या है average speed अब देखिए average speed क्या होता है देखो क्या कहता है it is the total distance covered by an object in total interval of time या total time taken average speed जो होता वी ये भी इसको represent किया गया है मतलब total distance travel by total time taken मतलब जो पहला जो distance दिया हुआ है ना first distance जो हमारा दिया हुआ है इसको हम लोग S1 मान लेंगे 50 meter है और जो T1 है मेरा वो कितना दिया हुआ है 6 seconds फिर कहता है another 50 meter in 8 seconds मतलब S2 distance 2 मेरा क्या दिया हुआ है 50 meter और जो मेरा T2 दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है वो दिया हुआ है 8 seconds अब आप से खाता है average speed निकालो तो formula मेरा देखिए अब देखिए total distance क्या हो जाएगा मतलब S1 प्लस S2 कितना हो जाएगा तो 50 प्लस 50 इसका मतलब क्या 100 meter हो जाएगा और मेरा total time क्या हो जाएगा तो T1 प्लस T2 तो total time मेरा कितना हो जाएगा तो देखिए एक 6 seconds दिया हुआ और 8 seconds दिया हुआ है तो 6 प्लस 8 मतलब कितना हो जाएगा 14 seconds अब अगर हम लोग को निकालना है average speed मतलब भी average निकालेंगे तो हम लोग क्या निकालेंगे total distance कितना हो जाए 100 meter और total time मेरे पास कितना आ गया तो total time हो जाएगा 14 seconds अब आप देखो तो आप इसक इसको solve कर सकते हो तो इसको आपको खुद से solve करना है तो यह बाते आपको ध्यान में रखनी है कि average speed is equal to क्या होता है total distance travel by total time taken अब next हम लोग जो देखने जा रहे है वो हमारा देखिए क्या है average velocity देखिए average velocity क्या है देखो क्या कहता है for uniform velocity यह ध्यान देना है यह किसके लिए है uniform velocity के लिए है तो uniform velocity कहने का मतलब क्या है there is no change of velocity at given interval of time जो मतलब equal interval of time में equal distance cover equal displacement cover करेगा वो है न तो uniform velocity it is calculated arithmetic mean of initial and final velocity यह velocity uniform होना चाहिए अगर यह change करेगा तो यह formula आपका काम नहीं करेगा है तो यह क्या है arithmetic means है arithmetic means करने का मतलब क्या initial velocity और final velocity देखो initial velocity जो होता है उसको हम लोग क्या मानते है यू और final velocity को हम लोग क्या मानते है भी तो वी average जो होगा देखिए यहाँ पर मैंने arrow का निशान दे दिया है इसका मतलब क्या यह vector quantity है तो वी average अगर arithmetic mean निकालते हैं तो क्या होगा यू प्लस यही है मेरा अर्थमेटिक मीन आप देखिए नीचे एक नुमेरिकल मैंने दे दिया इसको समझाने के लिए देखिए क्या कहता है दा ओडो मीटर ऑफ कार रिट्स थाउजन्ट किलोमीटर एट स्टाट मतलब उसका जो इनिसियल रीडिंग था वो कितना था थाउजन्ट किलो दिस्टाइब निकालें लिए टोटल डिस्टंस निकालें तो क्या हो जाएगा पहला जो उसका था वो कितना था है औरता है ये बरा इंपॉर्टन कॉस्चन है ओर्वेघिर होता है ना वह आपका डिस्टेंस कवर बताता देखिए गार में जो एक स टैप का ऐसा कुछ बंऋ गडाता ना जिसमें बहुत सारे नंबर होते हैं और उस नंबर को देख करके आपको पता लगाते हो कि यह कार यह जो वेहिकल है वो खितना 셔क्ष कभर कर चुकी है यह लाई यह चीज आप पता लगाते हो तो उसी distance को measure करने वाला जो instrument होता है उसी को बोलते है odometer तो total distance मेरा कितना हो गया तो कितना हो गया 1800 और minus क्या thousand इसका मतलब कितना हो गया 800 km और time मेरा कितना लगा है 4 hour तो अगर हम लोग इसका निकालते हैं average speed देखिए यहां पर average speed निकालना है तो V AB बड़ाबर क्या हो हो जाएगा total total distance कितना हो गया एट एट थाउज एट सड़ी 800 km है 800 km और मेरा time कितना लगा 4 hour तो हम निकाल सकते हैं इसको इसको आपको खुद calculate करना है है ना इसको आपको खुद से calculate करना है और आप इसको meter per second में भी convert कर सकते हो है ना meter per second में convert करने के लिए आपको km को meter में बदल दिजीएगा और 4 hour को second में बदल देंगे km में जब आप meter में बदलोगे तो क्या हो जाएगा इसको आप 1000 से उना कर लोगे और इसको आप 60 आपको बताना चाहूंगा, तो मैं आपको एक numerical बता दूँ उससे related, average velocity से related और average speed से related, जिससे आपको आसानी से यह और ज्यादा clear हो जाएगा, कि velocity और speed में क्या आपको अंतर है, यह पता चल जाएगा, आप देखिए, कहता है, पूनम swims 80, 80 meter long pools, माल लो एक pool है, एक pool है, और एक pool का जो length है ना, वो है 80 meter, माल लो यह pool का मैंने नाम दे दिया, AB, और इसका length कितना है भाई, इसका length है 80 meter, इस swimming pool का length कितना है, 80 meter, अब 80 meter के length जो है, उसमें कितना time लगा उसको, 1 minute, by swimming from one to another end, मतलब यहाँ से यहाँ जाने में उसको कितना लगता है, 1 minute, 1 minute का time लगता है, and back along the same straight path, और वो back जो होती है, उसमें भी उसको 1 minute ही समय लग रहा है, यह ना, बापस आने में भी उसको 1 minute का ही समय लग रहा है, find the average speed and average velocity, अब देखो average speed बड़ाबर क्या होता है, B, A, B बड़ाबर क्या होता है, total distance by total time, अब total distance मेरा कितना हो गया, जाने में A से B और B से यह से फिर वापस जब A में आएगी वो, तो उसको आने में कितना लग जाएगा, 160 meter, कोई problem तो नहीं होना चाहिए आपको, और total जो time लगा, वो कितना लग गया, एक मिनट और एक मिनट, अगर हम इसको second में कर लेते हैं, तो मेरा कितना हो जाएगा, 60 plus, 60, ओके, यह हो गया मेरा second, मतलब 160 meter by 120 second, अब आप इसको calculate कर लोगे, आपको पता चल जाएगा, तो मैं आपको बता रहा था, कि 120 second, जड़ा सा एक चीज़ और हम, एक चीज़ और ध्यान देना है, जड़ा सा, क्या कहता है, 80 meter long pull, she covers 160 meter in one minute, और यह गलती हो गई है, यहाँ पे, actually मैं one minute में ही यह distances पूरा cover किया जा रहा है, मतलब कि आने में और जाने में, दोनों जो time उसका दिया हुआ है, वो one minute दिया हुआ है, तो यहाँ पे, सिर्फ 60 second हो जाएगा, ओके, यह हो जाएगा 60 second, अब आप इसको खुद calculate करोगे, ठीक ना, अब आप इसको calculate करोगे, तो मेरा जो average velocity, average speed हो जाएगा, यह देखिए average speed है, अब हमको average velocity निकालना है, V, A, V निकालना है, तो देखिए उपर में हमने एक arrow का निसान दे दिया है, तो बड़ाबर क्या हो जाएगा, आप देखो, इसका मतलब क्या होता है, displacement by time, और displacement तो मेरा 0 हो जाएगा ना, जब A से B, A से B पे गई और B से फिर बापस A पे आई, तो displacement क्या हो जाएगा, 0, और time तो मेरा 1 minute ही लग रहा है, या 60 second कहेंगा, तो ऐसे condition में इसका value जो होगा, वो आपको क्या होगा, आपको पता चल जाएगा, तो इस तरह से आप निकाल सकते हो, या आपको समझ में आड़ा होगा, कि what is differences between velocity, speed, average velocity और average speed, ओके, अब next मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, scalar और vector, देखिए, scalar और vector क्या होता है, देखिए, scalar quantity क्या कहता है, those physical quantities which have only magnitude, no direction, अब जैसे देखो, जिसमें सिर्फ magnitude होता है, करने का अच्छा, इसको हम लोग, इसको हम लोग, इसको हम लोग represent करते हैं, dot से, ठीक ना, इसको हम लोग dot से represent करते हैं, यह दियान देजिए, scalar quantity जो होता ना, उसको dot से represent किया जाता है, जैसे देखो, यहाँ के एक्जामपल दिया हो, मास, अब आप जो मास देते हो, जैसे मानलो मैं लिखता हूँ 1 kg, अब 1 kg लिखा तो इसमें 1 जो है, वो क्या है, magnitude है, और kg उसका क्या है, physical quantity का जो unit है, वो है, अब 1 kg जब हमने लिखा, इसका मतलब इसमें direction तो नहीं लिखा, उसी तरह जब आप length देते हो, तो जैसे distance cover, जैसे आप distance, डिस्टेंस जो बताते हो, तो distance में उसका क्या है, आप उसका कोई direction तो नहीं होता है, डिस्टेंस का तो direction नहीं होता है, टाइम का कोई direction नहीं होता है, जैसे मानलो मैं लिखा 5 second, तो 5 second north, 5 second south, ऐसा तो आप लोग नहीं बोलते हैं, उसी तरह से आप देखिए volume, इसका भी कोई direction नहीं होता है, density कोई direction नहीं होता, temperature जब आप Kelvin में मापते हो, degree Celsius जो भी मापते हो, आप तो उसका direction तो नहीं होता, तो a scalar quantity वैसा physical quantity होता है, जिसका कोई direction नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ magnitude होता है, जबकि vector quantity क्या होता है, देखिए vector quantity, those physical quantities which have magnitude as well as direction, जिसमें magnitude भी हो, और क्या हो, direction भी हो, तो ऐसे physical quantity क्या होता है, vector, ऐसे vector को देखो represent करने का बहुत सारा तरीका होता है, लेकिन ऐसे common जो representation है, इसको हम लोग represent कैसे करेंगे, तो इसको represent करते हैं arrow से, जिसमें ये जो arrow का जो line है ना, वो magnitude को बतलाता है, और ये उसके direction को बतलाता है, तो इसका representation vector का arrow से होता है, अच्छा एक और बात, vector जो होता ना, वो कुछ rules follow करता है, जैसे addition का rule, substitution का rule, subtraction का rule, ये सब follow करता है, ये आपको higher classes में पढ़ना है, properly detailed way में, तो ऐसे जहां भी जहुवत पढ़ेगा, जब मैं आपको physics पढ़ा रहा हूँ, तो इसमें जहां भी जहुवत पढ़ेगा आपको, आगे chapters में, तो वहां मैं थोड़ा सा explain कर दूँगा इसको, अब देखिए, vector का कुछ unit दिया हुआ, जैसे velocity, displacement, acceleration, force, अब velocity, तो मैंने अभी थोदेर पहले भी explain किया था, कि velocity का मतलब क्या होता है, a speed with direction, displacement है, तो इसमें भी हम लोगों ने देखा कि direction होता है, acceleration आगे हम लोग पढ़ेंगे, force देखिए, आप पढ़े होंगे 8 classes में, तो force में भी क्या होता है, कुछ direction होता है, तो कहने का मतलब कि vector quantity वो quantity होता है, जिसमें magnitude भी हो, और साथ में क्या हो, direction भी हो, जबकि यह scalar quantity वो quantity होता है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, magnitude होता है, इसमें direction नहीं होता है, तो इस तरह से आपका, यह scalar और vector आप समझ गयोंगे, इसके आगे का जो topic हमारा होगा, वो होगा acceleration जो आपका next वीडियो में होगा, तो यहां तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपको revise करना है सारे topic को,